नमस्कार प्रणाम दोस्तों, जैसा कि हम सभी लोग देख रहे थे आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। हम लोग जो है बात कर रहे थे Heat Treatment, ऊष्मा उपचार। हम लोग जो है ऊष्मा उपचार से जो है बात कर रहे थे कि हमने ऊष्मा उपचार में क्या-क्या देखा। हमने ऊष्मा उपचार में जो है यह सब देखा कि हमें जो है उपचार में हमने देखा कि जो है हमें कि एनलिंग किस प्रकार से जो है करनी चाहिए और उसके बाद एनलिंग के जो है स्टेशों को जो उन एनलिंग के उद्देश्य हैं के बारे में हमने देखा। और क्या कहते हैं हमें हमने देखा जो है उसमें कि नॉर्मलाइजिंग, नॉर्मलाइजिंग में हमें किस प्रकार के जो है मेटल को करना चाहिए कि नॉर्मलाइजिंग के क्या-क्या उद्देश्य होते हैं। उसके बाद हमने देखा कि हार्डनिंग के बारे में कि हमने जॉब को जो है किस प्रकार से हार्डनिंग करनी है। उसके बाद हमने देखा टेम्परिंग के बारे में, टेम्परिंग हमें किस प्रकार से करनी है। हमने फिर उसके बाद बात किया जो है केस हार्डनिंग की। केस हार्डनिंग की जो है कई सारी विधियाँ होती हैं। केस हार्डनिंग की जो है पहली विधि है जो पैक विधि, साइनाइडिंग विधि, जो ये सारे क्वेश्चंस जो है आप सबके पूछे जा सकते हैं। अगर हम बात करते हैं जो है केस हार्डनिंग की, केस हार्डनिंग की अगर हम बात करें तो जो है केस हार्डनिंग की इसमें कई विधियाँ होती हैं। केस हार्डनिंग, केस हार्डनिंग जो केस हार्डनिंग की हमारी विधियाँ होती है, हमारी कौन-कौन सी विधियाँ हैं? पहली हमारी विधि कौन सी है? पैक विधि। ये सब सभी हमारी जो है क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि दे दिया जाएगा कि ऑप्शन में दे दिएंगे, चार ऑप्शन में कोई भी ऑप्शन दे दिया गया, इसमें केस हार्डनिंग क्वेश्चन पूछ लेगा, केस हार्डनिंग की विधि, पैक किसकी विधि है, ये सारे जो है क्वेश्चंस जो है पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं साइनाइडिंग विधि, साइनाइड विधि। नेक्स्ट है हमारा नाइट्राइडिंग, नाइट्राइडिंग। नेक्स्ट है इंडक्शन हार्डनिंग। नेक्स्ट है हमारा फ्लेम हार्डनिंग, फ्लेम हार्डनिंग। नेक्स्ट है एज हार्डनिंग। ये हमारी जो है केस हार्डनिंग की विधियां हैं। ये सभी हमारी जो है क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं। अलट पलट के क्वेश्चन दे दिएगा, क्वेश्चन में दे दिया जाएगा केस हार्डनिंग की विधियां हैं, उसमें एनलिंग दे देगा, नॉर्मलाइजिंग दे देगा, तो तीन चार आप चार ऑप्शन दे देंगे, उसमें से आपको चूज करना है कि कौन सी हमारी केस हार्डनिंग की विधि है। इसी प्रकार से जो है हमारे कई सारे क्वेश्चंस जो है इस पर भी बनते हैं।
हम आते हैं अपने टॉपिक पर, बात करते हैं कि हमारा जो टॉपिक है कटिंग टूल्स के बारे में हम लोग बात करेंगे। आज जो है कटिंग टूल्स की Heat Treatment, हमें जो है कटिंग टूल्स को जो है किस प्रकार से Heat Treatment जो है करना है, ऊष्मा उपचार जो है कटिंग टूल्स की जो है किस प्रकार से हमें जो है करना है। अधिकतर प्रयोग में लाए जाने वाले कटिंग टूल्स कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील से जो है बनाए जाते हैं। जो हम लोग अधिकतर जो है अपन कटिंग टूल्स जो workshop में हम जो कटिंग टूल्स इस्तेमाल करते हैं क्या होते हैं कि कार्बन स्टील या high speed steel, carbon steel और हाई स्पीड स्टील के जो है हम लोग जो है क्या करते हैं, कटिंग टूल्स का ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। कटिंग टूल्स में कुछ आवश्यक गुणों को विकसित करने के लिए उनकी Heat Treatment की जाती है। जो कटिंग टूल्स जो होते हैं, जो हमारे कटिंग टूल्स है, मान लीजिए कार्बन स्टील का कटिंग टूल है, इसमें जो है आवश्यक गुण, अगर इसमें कोई गुण हमें पैदा करना होता है तो हमें इसको क्या करना है, Heat Treatment करना, ऊष्मा उपचार, इसको जो है हमें गर्म करना चाहिए। ये गुधम विशेषताएं अधिक हार्डनेस और अधिक वियर रेजिनेंट्स होते हैं। यह क्या होता है कि अधिक हार्डनेस और अधिक वियर वियर रेजिडेंट्स होते हैं। कटिंग टूल्स के लिए प्राय निम्नलिखित Heat Treatment विधियां प्रयोग में लाई जाती हैं। जो हमारी कटिंग टूल्स की जो विधियां हैं, हमें जो है अलग अलग जो अलग अलग मेटल के जो हमारे कटिंग टूल्स आते हैं, वह अलग अलग मेटल के लिए जो है हमें अलग अलग विधियों का जो है इस्तेमाल करना चाहिए कि जो हमें किस जो कार्बन का टूल है, उस कार्बन स्टील का टूल है, उसमें किस मटेरियल कितने टेम्परेचर तक गर्म करना चाहिए। जो हमारा हाई स्पीड स्टील का है उसको कितने टेम्परेचर तक गर्म करना चाहिए। हमारे जो है अलग अलग जो है विधियाँ। पहला हम पहले ऑपरेशन, पहला ऑपरेशन फोर्जिंग। पहले ऑपरेशन की बात करते हैं तो इसमें जिसे कार्बन स्टील, जो हमारी कार्बन स्टील का कटिंग टूल्स होगा के लिए 550 डिग्री सेल्सियस से 9 डिग्री 900 डिग्री सेल्सियस तक पर गर्म करना चाहिए। जो हमारा कार्बन स्टील का अगर हमारा कटिंग टूल्स है, अगर उसकी हम Heat Treatment कर रहे हैं तो उसको हमें क्या करना चाहिए कि 950 से कितना, सॉरी 850 से 850 डिग्री सेल्सियस से 900 डिग्री सेल्सियस पर जो है क्या करना चाहिए, गर्म करना चाहिए। यह कार्बन की प्रतिशत मात्रा पर निर्भर करती है। जो हमारी इसमें जो कटिंग टूल्स होते हैं, इसमें जो कार्बन स्टील की जो हमारे कटिंग टूल्स है उसमें क्या करेगा कि जो कार्बन की मात्रा होता है उस पर जो है निर्भर करता है। कार्बन स्टील के लिए जो हीटिंग टेम्परेचर होगा कटिंग टूल्स के लिए कितना होगा, 850 डिग्री सेल्सियस से 900 डिग्री सेल्सियस तक। ये क्वेश्चन भी बन सकता है। यह कार्बन की प्रतिशत मात्रा पर निर्भर करता है। और जो हाई स्पीड स्टील के लिए होता है, जो हमारा हाई स्पीड स्टील के लिए इसे 1100 डिग्री सेल्सियस से 1300 डिग्री सेल्सियस पर करना चाहिए। जो हमारा क्या कहते हैं हाई स्पीड स्टील का कटिंग टूल्स होगा, इसको हम कितने डिग्री सेल्सियस तक गर्म करेंगे, इसको जो हम क्या करेंगे, जो 1100 डिग्री सेल्सियस से 1300 डिग्री सेल्सियस तक जो है हमें गर्म करना चाहिए। कार्बन स्टीलों के लिए जब टूल लगभग सात 700 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर, तापमान और हाई स्पीड स्टील के लिए जब टूल लगभग 920 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर ठंडा हो जाए तो उसकी फोर्जिंग को लगातार नहीं करते रहना चाहिए। ये जो हमारी क्या कहती है, जो मेटल्स हैं हमारे, जो कार्बन स्टील, जो हमारे कार्बन स्टीलों के जो कटिंग टूल्स होते हैं उसको क्या कहते हैं 700 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर जो, और 700 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर जो, और हमारे जो हाई स्पीड स्टील के जो कटिंग टूल्स हैं, टूल्स जो हम workshop में यूज़ करते हैं, वो उनको क्या करते हैं 920 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर क्या करना चाहिए, ठंडा हो जाना चाहिए। हो जाए तब उसकी फोर्जिंग को लगातार नहीं करते रहना चाहिए। उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, उसकी फोर्जिंग जो है कंटिन्यू, उसकी फोर्जिंग लगातार जो है उसकी हमें फोर्जिंग जो है नहीं करते रहना चाहिए। आगे बात करते हैं अगले ऑपरेशन नॉर्मलाइजिंग। जो है हमने नॉर्मलाइजिंग, ये हमने क्या देखा इसमें जो है हमारी फोर्जिंग, ये हमारी जो है फोर्जिंग हो गई। हमने फोर्जिंग के बारे में देखा कि हमें जो कार्बन स्टील के लिए जो हमारा कार्बन स्टील का कटिंग टूल्स रहेगा उसके लिए फोर्जिंग, और जो हमारा क्या कहते हैं हाई स्पीड स्टील के लिए रहे, जो हमारा कार्बन स्टील की कटिंग टूल्स है तो ये कितना 850 डिग्री सेल्सियस से 900 डिग्री सेल्सियस पर क्या करना है, हमें गर्म करना है। जो हमारा हाई स्पीड स्टील का कटिंग टूल है उसकी Heat Treatment हमें कितने टेम्परेचर पर करनी चाहिए, 1100 डिग्री सेल्सियस से 1300 डिग्री सेल्सियस तक जो है करनी चाहिए। अगली हम विधि की बात करते हैं तो जो हमारा नॉर्मलाइजिंग है, नॉर्मलाइजिंग, अगला ऑपरेशन नॉर्मलाइजिंग या एनीलिंग। जो अगली हमारी विधि है या हम बात करेंगे नॉर्मलाइजिंग और एनीलिंग। हमें प्लेन कार्बन स्टील की प्रायः नॉर्मलाइजिंग की जाती है। जो प्लेन कार्बन स्टील होता है हमारे, जो प्लेन एकदम प्लेन टाइप का जो कार्बन स्टील होता है उसकी क्या की जाती है, नॉर्मलाइजिंग की जाती है। जबकि हाई स्पीड स्टीलों की, जो हाई स्पीड स्टील होते हैं उनके लिए के लिए भी एनीलिंग कहते हैं। उनके लिए हम लोग क्या करते हैं, एनीलिंग करते हैं। फोर्जिंग के कारण यूनिफॉर्म ग्रेन स्ट्रक्चर बनाना और विकसित स्ट्रेसों स्ट्रेनों को रिलीव करना अत्यावश्यक है। जो है क्या है कि इनकी जो यूनिफॉर्म ग्रेन स्ट्रक्चर, जो हमारा क्या कहते हैं कि इनको जो फोर्जिंग के बाद इनकी जो ग्रेन स्ट्रक्चर को बनाना और विकसित स्ट्रेनों के लिए रिलीव ये अति आवश्यक होता है। हाई स्पीड स्टील टूल, जो हमारा हाई स्पीड स्टील के लिए टूल की Heat Treatment करने के लिए पहला नियम यह है, अगर हमें जो है हाई स्पीड स्टील टूल को जो Heat Treatment करना है तो हमें पहले नियम क्या करना है, यह कि आग या फर्नेस में डालकर डालने से पहले गर्म किया जाना चाहिए। अगर हमें क्या कहते हैं जो हमारा हाई स्पीड स्टील का टूल रहेगा तो इसमें क्या करना है कि हमें Heat Treatment इसकी करने के लिए जो पहला नियम क्या है, यह आग या फर्नेस में डालने से पहले गर्म किया जाना है। जो हाई स्पीड स्टील का जो हमारा टूल रहेगा, जो हम workshop में हाई स्पीड स्टील का टूल इस्तेमाल करते हैं, इसको Heat Treatment करने के लिए पहले हमें इसको क्या करना चाहिए कि किसी में भी जो जो है इसको पहले गर्म कर लेंगे, उसके बाद जो है हम इसको क्या करेंगे, इसकी Heat Treatment करेंगे।
और तब इसे धीरे धीरे एक समान और पूर्णतया हीट देना चाहिए। धीरे धीरे करके, धीरे से एक समान, धीरे से एक समान तो क्या करना चाहिए, पूर्णतया जो है इसका हीट हीट देना चाहिए। यह इसलिए किया जाता है कि जॉब को ख़राब होने से बचाया जा सकता है। यह इसलिए हम करते हैं, इससे क्या होता है कि हम जॉब को जो है इससे बचा सकते हैं। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, अगला स्टेप हार्डनिंग। जो हमारे क्या कहते हैं कटिंग टूल्स होते हैं, अलग अलग जो है इसकी अलग अलग Heat Treatment हमें जो है करने की आवश्यकता होती है और अलग अलग नॉर्मलाइजिंग कहते हैं। अगला स्टेप की बात करते हैं तो हमें हार्डनिंग की बात करने हैं तो बात करते हैं। हार्डनिंग की बात करते हैं तो जो कार्बन टूल होते हैं, कार्बन टूल की टूल्स को उपयुक्त समय के लिए सही तापमान पर में सोकिंग करना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए, जो हमारा कार्बन टूल्स को होता है, जो कार्बन स्टील का जो हमारा टूल्स होता है, उसको हमें क्या करना चाहिए कि उपयुक्त समय, जो हमारा उपयुक्त समय होता है, उपयुक्त समय के लिए जो है तापमान में क्या करना चाहिए, टेम्परेचिंग करना चाहिए, हीट करना चाहिए। उसके बाद, इसके बाद पानी के साथ बाथ में डुबोकर क्वेंचिंग करनी चाहिए। हमें क्या करना चाहिए कि पानी में जो बॉक्स में जो पानी रखा रहेगा उसमें जो डुबाकर हमें क्या करना चाहिए, उसको जो है ठंडा करना चाहिए। नेक्स्ट अगले बात करते हैं, अगले पॉइंट की बात करते हैं तो जो हमारा हाई स्पीड स्टील की हार्डनिंग की बात करते हैं। तो जो हमारा हाई स्पीड स्टील की हार्डनिंग होगी उस पर हम लोग बात करते हैं। हाई स्पीड स्टील की हार्डनिंग के लिए अलग अलग ऑपरेशनों के कई स्टेपों की आवश्यकता होती है। जो हमारा हाई स्पीड स्टील की अगर हमें हार्डनिंग करनी है तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि अलग अलग ऑपरेशन के लिए जो है के लिए कई स्टेपों की आवश्यकता होती है। पहले स्टेप में जो हमारा स्टेप होता है हाई स्पीड स्टील की जो हार्डनिंग होती है, तो जो हमारा पहला स्टेप है इसमें कई स्टेप के द्वारा स्टेप हार्ड करते हैं। जो हमारा पहले स्टेप में बात करते हैं, पहले स्टेप में टूल को लगभग 800 डिग्री सेल्सियस पर क्या करना चाहिए, 800 डिग्री यहाँ डिग्री होगा, 800 डिग्री सेल्सियस पर प्रीहित किया जाता है। क्या किया जाता है, 800 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है। तब इसके बाद फर्नेस में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तब क्या करते हैं कि इसको जो भट्टी होती है उसमें जो है पहले नॉर्मल जो है 800 डिग्री सेल्सियस तापमान पर हम क्या करेंगे, प्रीहित करेंगे, गर्म करेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है कि भट्टी में जो है ट्रांसफ़र कर देना चाहिए, जहां पर इसको शीघ्रता से गर्म किया जाता है। जो हाई स्पीड स्टील होता है, हाई स्पीड स्टील को हम क्या करते हैं कि शीघ्रता से जो है गर्म करते हैं। डीकार्बोराइजिंग, डीकार्बोराइजिंग को रोकने के लिए सावधानी बरतनी चाहिए। डीकार्बोराइजिंग, कार्बोराइजिंग में जो है क्या होता है कि शायद सावधानी जो है हमें बरतनी बरतनी चाहिए। निश्चित समय के लिए टूल्स को इस तापमान पर रखना रखा जाता है। जो निश्चित समय है उसका, उस रोज क्या करता है कि इस तापमान पर जो है रखते हैं। तब इसको तेल लगाकर क्वेंचिंग कर दिया जाता है। तब हमें क्या करना है कि जो जॉब में जो हीटिंग होगी हाई स्पीड स्टील की, उसमें क्या करेंगे, बाद लास्ट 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 जो स्टेप होगा उसमें क्या करते हैं कि जो ऑयल लगाकर लगाकर रख देते हैं ठंडा करने के लिए, क्वेंचिंग करने के लिए। अब अगले बात करते हैं, अगले स्टेप में जो है हमारा तब टेम्परेचिंग, हमें तब क्या, क्या कर की, की जाती है, तब टेम्परिंग की जाती है। उसके बाद जो लास्ट में है सबसे हमें उसके क्या करना चाहिए, तब टेम्परिंग करना चाहिए, जिससे कटिंग एज पर हार्डनेस की किसी उपयुक्त मात्रा को बिना कम किए अत्यधिक ब्रिटलनेस को दूर किया जा सका। टेम्परिंग तब करेंगे जब हम क्या कहते हैं कि जिससे कटिंग एज पर हार्डनेस, जो कटिंग एज पर जो हमारे हार्डनेस होगी कि किसी की उपयुक्त मात्रा में कि जो हार्डनेस होगी वह क्या होगी, उपयुक्त मात्रा में रहेगी, बिना कम किए जो हार्डनेस होगी उसको बिना कम किए अत्यधिक ब्रिटलनेस, ब्रिटलनेस को दूर किया जाता है। यह जो ब्रिटलनेस जो भंगुरता का गुण आ जाता है हार्डनिंग के बाद, उसको क्या किया जाता है, दूर किया जाता है। टूल को एक विशिष्ट तापमान, टूल के लिए जो एक विशिष्ट तापमान रखा गया है, कार्बन स्टीलों के लिए जो है डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस से तीन सौ डिग्री सेल्सियस, जो कार्बन स्टील है वो कितने तीन सौ, डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस से तीन सौ डिग्री सेल्सियस, और हाई स्पीड स्टील के लिए पाँच सौ पचास डिग्री सेल्सियस से पाँच सौ साठ डिग्री सेल्सियस पर जो है गर्म किया जाता है और तब जो है ठंडा कर दिया जाता है। तब लास्ट में जो है क्या करते हैं कि उसको जो है ये ठंडा कर देते हैं टेम्परिंग के लिए। नेक्स्ट है एलाई स्टीलों की Heat Treatment. हमें जो है एलाई जो हमारे मेटल होता है एलाई स्टील के लिए heat treatment of alloy steel, हमें एलाई स्टील के लिए जो है हमें किस प्रकार से जो है Heat Treatment करनी चाहिए। एलाई स्टीलों की अगर हम बात करते हैं तो हमें जो एलाई स्टील होते हैं उसकी Heat Treatment के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए। एलाई स्टीलों की Heat Treatment मुश्किल होती है, जो एलाई स्टील होती है इसकी Heat Treatment करना बहुत ही मुश्किल होता है, जटिल होता है। ये एक प्रकार से मान लेते हैं कि यह क्या होता है कि जटिल होता है, क्योंकि कार्बन आयरन कार्बन स्टीलों के साथ कई एलाई अवयव और इन धातुओं के लिए के कई कॉम्बिनेशन होते हैं। इसमें क्या होता है कि जो एलाई स्टील होते हैं इसमें क्या होता है क्योंकि आयरन कार्बन जो है आयरन कार्बन स्टीलों के साथ, जो आयरन कार्बन और स्टीलों के साथ क्या होता है कि एलाई अवयव, इसमें क्या होते हैं कि जो एलाई अवयव भी होते हैं इसमें, इसीलिए जो है इन धातुओं के लिए कई कॉम्बिनेशन होता है। इसमें जो है कई धातुओं का जो है मिश्रण होता है। आगे बात करते हैं प्रा, प्रायः एलाई धातुओं धातुएं आयरन कार्बोनेट स्टीलों के क्रिटिकल तापमानों पर कम कर देती है। क्या होता है कि जो आयरन कार्बोइड स्टीलों के लिए जो है कि क्रिटिकल तापमान जो जितना रख क्रिटिकल तापमानों को क्या कर देती है, कम कर देती है। जो एलाई स्टीलों के लिए अगर Heat Treatment करना हो तो इसमें क्या जो टेम्परेचर जो होता है उसको जो है कम कर देता है।
कुछ एलाय धातुओं में Heat Treatment को विशिष्टियों पर विशेष प्रभाव होता है। जो कुछ Heat Treatment, जो कुछ एलाय होते हैं, जो कि एलाय जो हमारे एलाय मेटल होते हैं, उसमें क्या होते हैं कि Heat Treatment की जो विधियाँ होती है क्या होती है, विशेष प्रभाव होती है। ये जो विशेष Heat Treatment, अगर हमें एलाय मेटल की जो Heat Treatment करनी है, इसमें क्या विशेषटियों की जो विशिष्टियों पर विशेष प्रभाव देती है। उदाहरण के लिए यदि आयरन कार्बन स्टील के साथ मैंगनीज को एक एलाइंग धातु की तरह मिलाया जाता है तो वह सेल्फ हार्ड हार्डनिंग स्टील बन जाएगी। अगर हम उदाहरण के लिए मान लेते हैं, जैसा कि हमें क्या कहते हैं कि अगर हमें आयरन कार्बन स्टील के साथ, अगर हमें जो मेटल हमारा जो है आयरन कार्बन स्टील का मेटल है, उसमें क्या कहते हैं मैग्नीज, मैग्नीज की एक एलाइंग धातु की तरह इसमें क्या किया जाता है कि एक मैग्नीज की जो है धातु को जो है मिला दिया जाता है, तो वह क्या बन जाता है, सेल्फ हार्ड हार्डनिंग स्टील जो है बन जाता है। यह जो है स्वतः ही हार्ड हो जाता है। आगे बात करते हैं, यदि मैग्नीज मैग्नीज स्टील के एक नमूने को उसके क्रिटिकल तापमान 1317 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है। अगर हमारा जो मैग्नीज के स्टील, जो हम स्टील में जो है एलाई स्टील में जो हम क्या कहते हैं कि मैग्नीज को जो मिलाने के बाद हम एक नमूना पेश करते हैं, नमूने में क्या कहते हैं क्रिटिकल तापमान, जो हमारा इसके क्रिटिकल तापमान हो कितना 1317 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है और हवा में ठंडा किया जाता है। इसको क्या करते हैं कि जब गर्म होने के बाद क्या करते हैं, हवा में जो है ठंडा करते हैं तो नमूना इतना हार्ड हो जाता है। यह क्या होता है कि जो मेटल होता है स्टील जो है हमारा बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाता है, जितना कि साधारण आयरन कार्बाइड स्टील के नमूने को ठंडे पानी में क्वेंचिंग से हार्ड किया जाता है। यह क्या होता है कि जो आयरन कार्बन स्टील होता है, आयरन कार्बाइड स्टील होता है, इसको क्या करते हैं कि पानी में डुबो कर जो है ठंडा करते हैं। आगे इस एलाय में उच्च तापमानों पर उसकी हार्डनेस को बनाए रखने का गुण होता है। इसमें क्या होता है कि जो स्टील को जो हमने जब गर्म किया, इसमें क्या करता है कि उसकी हार्डनेस का जो गुण होता है उसको बनाए रखना रखने की गुण होता है उसमें जो है एलाई स्टील के मेटल में। इसमें क्या होता है कि उसको उच्च तापमानों पर पर उसकी हार्डनिंग को बनाए रखने, जो उसकी हार्डनिंग होती है उसकी हार्डनेस के गुण को क्या करता है कि बनाए रखता है। नेक्स्ट बात करते हैं, आगे बात करते हैं क्रोमियम टंगस्टन की बात करते हैं। Chromium tungsten high speed steel में भी एक उच्च तापमान पर हार्डनेस बनाए रखने का गुण होता है। Chromium tungsten high speed steel में भी क्या होता है कि ये तापमान जो है हार्डनेस की तापमान जो है निर्भर हो निर, एक निर्भर होता है, जो उच्च तापमान पर हार्डनेस बनाए रखने का गुण होता है। इसमें भी क्या होता है जो chromium tungsten high carbon steel होता है, इसमें भी क्या होता है कि हार्डनेस के बनाए रखने का जो है गुण होता है। इन स्टीलों को एनिलिंग एनिल करना मुश्किल होता है। इन इनकी भी जो जो स्टील होते हैं ये हमारे क्या होते हैं, इनकी एनलिंग भी करना भी मुश्किल होता है क्योंकि इनमें सेल्फ हार्डनिंग का गुण आ जा होता है। ये जो एनलिंग इस मेटल की जो है हार्डनिंग करना भी, सॉरी एनलिंग करना भी मुश्किल हो जाता है क्योंकि इसमें क्या होते हैं कि जो सेल्फ हार्डनिंग स्वतः ही हार्ड हो जाते हैं। एलाई स्टीलों को अच्छी तरह से Heat Treatment करने के लिए जो एलाई स्टील हमारे मेटल होते हैं उनको क्या कहते हैं अच्छी तरीके से जो है Heat Treatment करने के लिए यदि संभव हो तो आपको स्टील में अनिवार्य एलाइंग तत्व को की बिल्कुल सही प्रतिशत मात्रा प्राप्त करनी चाहिए। इसमें क्या होता है कि जो अनिवार्य रूप से क्या करना चाहिए कि इसमें जो स्टील में जो है एलाइंग धातु, एलाइंग तत्व को जो है बिल्कुल सही मात्रा में प्राप्त करनी चाहिए और स्टील के उत्पादक द्वारा निर्मित अनुमोदित विधियों का प्रयोग करना चाहिए। इसमें जो विधि होती है इन विधियों का जो है अनुमोदित विधियों का जो है हमें क्या करना चाहिए, प्रयोग करना चाहिए। आगे हम लोग नेक्स्ट बात टॉपिक पर बात करेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो हम लोग बात करेंगे कास्ट आयरन की Heat Treatment. हमें जो है कास्ट आयरन की Heat Treatment को किस प्रकार से जो है हमें कास्ट आयरन की Heat Treatment करना है ये हम अगले पार्ट में बात करेंगे। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।